करेंगे कंपनी की थोड़े बहुत फंटामेंटल्स फिर आएंगे चार्ड्स पर डिसाइट करते हैं कि किल लेवस पर बाय करके यहां पर क्या टार्गेट लिए जा सकते हैं पहले कि इंक burger some company का व्दर देखो कि काफी बड़ी कंपनी यहां पर पांचला करुड प्री से बेसादा बृट्ष के अंदर हो तो सिक्रीट क OS Caleb कि अंदर बहुतकी कंपनी का एक पूसको को तसके हैं जिसको सब्सक्राइब करते हो रि Season पहले करें कि और होसकता है शक्राला करें पहलेً के आद दोहां सबस्क्राइब टो से सब्सक्राइब करते हैं तो अग熱 और यह रहीं ठीचिर देख्चन को नहीं एक करता है और अगर एक factual बात देखें तो मतलब एक हमने खुद से अबसर्फ किये कि जो आदमी सिग्रेट पीता है उसको छोड़ते चोड़ते अगले 20 सार लग जाएंगे और उस 20 सार में आप लोग देखोगी कि अगली जनरेशन भी हमारे लिए आ जाएगी सिग्रेट पीने ताकि हम और वैसा खमापा है तो ये चीज तो चलती रहेंगी और रही बात की बैन हो जाएगा तो बैन से जादा कुछ नहीं होगा उससे जादा हो सकता है कि इसकी प्राइस बढ़ा देजाए अब प्राइस बढ़ेगी तो आटोमेटिकली कंपनी की क्या होगी मार्जिन बहुत ब और वह सूट जीत गया हो लो तो ITC को पैसा देना पड़ेगा उसको तो ऐसे के अंदर थोड़ा सा देख सकते हो कि नुकसान हो जाता है एक चीज और यह सारी कंपनी आप लोग कह सकते हो कि इंफ्लेशन और रिसेशन प्रूब है क्योंकि अगर इनको लगता है कि इनके कॉ कि अंदर जब किसी प्रोड़क का प्राइज बढ़ता है मालो 2% से भी फड़ गया अगर आज 10% की मार्चन है वहां पर 2% बढ़ा दिया गया तो अगर अर्निंग्स पे अफेक्ट देखो कि तो मार्चन पर 2% आया है लेकिन अर्निंग्स पेवां पर 20% का अफेक्ट आजा मिलेंगी तो यहां पर देखा जाए तो अगर आपना इसके FMCG PS से कंपार करोगे तो वह यहां पर आपको कम देखने के लिए मिलेंगी बट वह इसके FMCG सिग्रेट बिजनस के चलते हैं क्योंकि जब सिग्रेट बिजनस की बात आती तो लोग थोड़ा उतना बुलिश नह उसके बावजूद यहां पर कंपनी की स्टॉक की नहीं बढ़ती क्योंकि बहुत जादा लोग बाय नहीं करते हैं बाय ना करने के वज़ेसे तो लोग को लगता है कि रिस्क होने को बाइए नहीं करेंगे तो यहां पर से पर देखो को कंपनी की काफी अच्छी है नहीं होने वाला है क्योंकि आगर आज यहां पर बिजनस बंद भी होता है तो कंपनी को पास इतना कैश पड़ा है कि वह डाइवर्सिफाइए करके दूसने बिजनस में भी अपना हाट ट्राय कर सकती है और इतना पैसा होते ही हो सकता है कि 5 साल में अपना जो बिजनस खरी अब यहां पर नहीं पर और नेट प्रॉफिट कंपणी का थोड़ा सा बढ़ते हुगा आप लोगो फिर से नजर आएगा यहां पर देखो कि कौटर अनकौटर तो कौटर अनकौटर रिजर्ट काफी अच्छी होते जा रहा है यहां पर देखो कि 2020 कौटर में मार्च में 3927 कि यहां पर जो नेट प्रॉफिट दो हसारा करोड से बढ़ते हैं और यहां पर मार्च मार्च काफी तेजी से बढ़ते हुग नजर आ रही है एक शीज और है यह तो अभी रिपोर्ट आई थी एक दर साल पहले देख रहे थे न्यूज चैनल में कि यहन पर जो नभ यूवक है तो यहां पर मतलब जो हमारे हा जमाल यंग जनरेशन नहीं क्या सकते हो थोड़ा सा मतलब एक यह नया ट्रेंड की तरह सो चल रहा है थोड़ा से लोग अ पर्सेंटेज वाज जो ग्रोथ है यहां पर तेजी से मिल रही है यहां पर नेट प्रॉफिट की बात कि जब बहुत तेजी से बूस्ट हो रही है और एक रीजन यह भी है कि सकता है काफी समय तक आप लोगों मतलब अगर देखा जाएक कुछ नहीं तो 12-13 परसेंट साल भर का दे जाएगा तो पूर्टफोली आपका एक अच्छे लेवल पर मेंटेन करके चल सकता है अब देखो जैसे पिछली बार एक रायली मिलने के बाद यहां पर पॉस आया था सब्सक्राइब अभे हो और यहां पर सब्सक्राइब देखने के लिए था chodzi होट तो जाएब अशी च्रेड मिलेगी अभी गजिसा जब़ी करता आज दूरी और यह पैरलील चरणल ब्रेक करता है तो कम से कम 15-20 परसेंट तो अरांस इसके अंदर निर्श के लिआ सिंपल इसको बाय करो और भूल जाओ इस टॉक जो पूछते हो ना इटीसी वाइसा इक स्टॉक है क्योंकि यहां पर इनकी अर्निंग्स वगर बंद नहीं होने वाली है अगले 10 साल की बात कि जा तो बिलकुल नहीं बंद होने वाली है तो यहां पर इसको अभी आराम से कह सक करते हो कि एड़ कर सकते हो अपनी पोजिशन अपने पोर्टोलियों में एक अच्छा कंपाउंडिंग का स्टॉक बन सकता आप पोर्टोलियों के लिए तो यह चीज मत भूलना स्केल बाकी बस आपको वेट करना है कि एक बार को यह वाले लेवस क्लियर कर ले उसके बाद आप लोग बाय कर सकते हो यहां पर थोड़ा सा कंसोलिडेट कर जाए कम से का में बाइन तो और भी अच्छी बाइंग मिल सकती है अगर नहीं हुआ कोई बात नहीं यहां पर ऐसे भी बाय कर सकते हो इस तरह होगा कि यह की कंटिनिवेशन में बाय कर लिए एक फ्लाइग औ आपिटल सेफ रखना ओगे बाय